आज हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं एक साम्राज्य की राजधानी विजयनगर, और इससे आपके एग्जाम में 100% 3 से 4 एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और ध्यान से सारे क्वेश्चन का आंसर भी समझिएगा। और बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर सब्जेक्टिव करवाइए। देखिए बिल्कुल चिंता मत कीजिए, सब्जेक्टिव मैं आपको ऐसे वीडियो में समझाऊंगा कि आपको अच्छी लैंग्वेज में और अपनी लैंग्वेज में समझ में अच्छी तरीके से आएगा, इसकी गारंटी मेरी है। अभी आप ऑब्जेक्टिव कीजिए और इसका प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। सब्जेक्टिव में करवाऊंगा। और ब्लू प्रिंट मैंने आपको क्यों दिया है आप समझ नहीं रहे हो। ब्लू प्रिंट आपको सेल्फ स्टडी करने के लिए दिया है, ताकि जब यूट्यूब से वीडियो के माध्यम से देखोगे ना तो वो आपका रिवीजन होगा, इससे आपका टाइम भी बचेगा और बेहतर रिजल्ट भी आएगा। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या आपका, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? पहला ऑप्शन आपका 1286 में, 1206 में, 1336 में या फिर 1526 ईस्वी में। यहाँ पर ये सारे ईस्वी होंगे। तो बताइए क्या उत्तर होगा। अगर जानते होंगे ना तो कमेंट बॉक्स में टाइप भी कर सकते हो। एक बार अगर आप कमेंट बॉक्स में हिम्मत करके टाइप कीजिएगा ना आंसर, उस क्वेश्चन का आंसर कभी भी नहीं भूलिएगा, इसकी 100% गारंटी है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर इसका उत्तर हो जाएगा 1336 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विजयनगर की स्थापना किसने की थी? हरिहर एवं बुक्का ने, या फिर माधव एवं रामानुजन ने, या फिर कृष्णदेव ने, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर हो जाएगा हरिहर एवं बुक्का ने। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? 1347 में, 1336 में, वही क्वेश्चन है जो शुरुआत में था, तो इसका भी उत्तर हो जाएगा 1336 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर साम्राज्य की पहचान किस स्थान से की गई? मदुरा, बीदर या फिर गुलबर्गा या फिर हम्पी। इसका उत्तर हो जाएगा हम्पी। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर के महान साम्राज्य के अवशेष कहाँ पाए जाते हैं? बीजापुर में, उड़ीसा में, हम्पी में या फिर गोलकुंडा में। इसका उत्तर हो जाएगा हम्पी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल हम्पी किस जिले में स्थित है? बीजापुर में, बेल्लारी में या फिर गुलबर्गा में या फिर विजयनगर में। इसका उत्तर हो जाएगा बेल्लारी में। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनेस्को ने हम्पी को विश्व पुरातत्व स्थल कब घोषित किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत ज़्यादा रिपीट हुआ ये क्वेश्चन, तो हो सकता है आपके एग्जाम में भी पूछ दे। 1986 ईस्वी में या फिर 1996 में या फिर 2006 में या फिर 2016 में। इसका उत्तर हो जाएगा पहला, 1986 में यूनेस्को ने हम्पी को विश्व पुरास्थल घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर का सबसे पहले किस वंश ने शासन किया? विजयनगर पर सबसे पहला शासन करने वाला वंश कौन था? संगम वंश या फिर सलु वंश या फिर तुलु वंश या फिर राघव वंश। इसका उत्तर हो जाएगा संगम वंश। आगे देखिए, शलु वंश के संस्थापक कौन थे? हरिहर, कृष्णदेवराय, वीर नरसिंह या फिर शालू नरसिंह। इसका उत्तर हो जाएगा शालू नरसिंह। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तुलु वंश के संस्थापक कौन थे? वीर नरसिंह या फिर कृष्णदेवराय या फिर देवराय। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, वीर नरसिंह।
आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देवराय द्वितीय किस साम्राज्य के राजा थे? बहमनी साम्राज्य, चोल साम्राज्य या फिर पल्लव साम्राज्य या फिर विजयनगर साम्राज्य? इसका उत्तर हो जाएगा विजयनगर साम्राज्य। आगे आपका क्वेश्चन, विजयनगर के महानतम सबसे प्रसिद्ध शासक कौन थे? यानी यहाँ पर अगर ये भी क्वेश्चन रहेगा महानतम शासक कौन थे या फिर सबसे प्रसिद्ध शासक कौन थे, वीर नरसिम्हा या फिर कृष्ण देवराय या फिर अच्युत राय या फिर सदाशिव राय? इसका उत्तर हो जाएगा कृष्ण देवराय। ये विजयनगर के महान और बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध शासक थे कृष्ण देवराय। कृष्ण देवराय किस वंश से संबंधित थे? संगम वंश, शलु वंश या तुलु वंश या फिर आरबीडू वंश? तो ये तुलु वंश के थे। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, कृष्ण देवराय किस साम्राज्य के राजा थे? यामिनी साम्राज्य, चोल साम्राज्य, पल्लव साम्राज्य या फिर विजयनगर साम्राज्य? तो इसका उत्तर हो जाएगा विजयनगर साम्राज्य। क्वेश्चन कैसे घुमाता है ना वर्मा में, वो सारे क्वेश्चन सेट किए गए ताकि आपके एग्जाम में जैसे ही क्वेश्चन घुमा देगा तो आपको पता चल जाएगा अरे यार ये तो सिंपल आंसर है इसका, कृष्णदेवराय किस साम्राज्य के हैं, तो ये विजयनगर साम्राज्य के हैं। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किसे आंध्र भोज कहा जाता है? आंध्र भोज हरिहर को, राजेंद्र चोल को, बुक्का को या फिर कृष्ण देवराय को? तो कृष्ण देवराय को आंध्र भोज भी कहा जाता है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आमुक्त माल्याद नामक ग्रंथ के लेखक कौन थे? हरिहर प्रथम या बुक्का प्रथम या देवराय प्रथम या कृष्ण देवराय? इसका सही उत्तर हो जाएगा कृष्ण देवराय। आगे देखिए, आमुक्त माल्याद की रचना किस भाषा में की गई? संस्कृत में, तमिल में, तेलुगु में, कन्नड़ में? इसका उत्तर हो जाएगा तेलुगु में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसका शासनकाल तेलुगु साहित्य का क्लासिकी युग माना जाता है? किसका शासनकाल तेलुगु साहित्य का क्लासिकी युग माना जाता है? हरिहर, देवराय द्वितीय या राजेंद्र चोल या फिर कृष्ण देवराय? तो कृष्ण देवराय का शासनकाल ही तेलुगु साहित्य का क्लासिकी युग माना जाता है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर साम्राज्य द्वारा असैनिक और सैनिक सेवा के लिए दिया जाने वाला भूमिदान क्या कहलाता था? जागीर, विष्टि या फिर इक्ता या फिर आम्रम? इसका उत्तर हो जाएगा आम्रम। ये क्या कहलाता था? तो विजयनगर साम्राज्य द्वारा असैनिक और सैनिक सेवा के लिए दिया जाने वाला भूमि दान। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आम्रम का अर्थ क्या है? किसान, राजा, एक पदवी या फिर जागीर? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, जागीर। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आयंगर व्यवस्था संबंधित थी किससे? मुगल साम्राज्य, बहमनी साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य या फिर दिल्ली सल्तनत? इसका उत्तर हो जाएगा बहमनी साम्राज्य, आयंगर व्यवस्था। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस काल में प्रशासन में नायंकर व्यवस्था एवं आयंगर व्यवस्था प्रचलित थी? किसके काल में? संगम काल में या फिर विजयनगर काल में या फिर चोल काल में या फिर राष्ट्रकूट काल में? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, विजयनगर काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीतल क्या था? शस्त्र, सिक्का, वाद्य यंत्र या फिर उपाधि? तो ये एक सिक्का था जीतल। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर के किस शासक ने मुस्लिमों को सेना में शामिल किया था?
बुक्का ने, कृष्ण देवराय ने, राम राय ने या फिर देवराय द्वितीय ने। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, देवराय द्वितीय ने। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर का अपनी स्थापना से लेकर पतन तक किस राज्य के साथ संघर्ष चलता रहा? स्थापना से लेकर पतन तक। तो देखिए यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका पुर्तगालियों से, या फिर कालीकट से, या फिर बहमनी राज्य से, या फिर पांड्यों से। इसका उत्तर हो जाएगा बहमनी राज्य से, ठीक है, यानी बहमनी राज्य से स्थापना से लेकर, विजयनगर की स्थापना से लेकर इसके पतन तक बहमनी राज्य से संघर्ष चलता रहा। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर और बहमनी सल्तनत के बीच कौन सा केंद्र झगड़ा की वजह था? यानी दोनों के बीच में जो झगड़ा का वजह था वो कौन सा केंद्र था? वारंगल, खानदेश, गंजाम देश या फिर रायचूर दोआब। इसका उत्तर हो जाएगा रायचूर दोआब के चलते ही दोनों में झगड़ा था। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर का किस राज्य के साथ हमेशा संघर्ष चलता था? वही क्वेश्चन पूछा गया है, तो फोर हो जाएगा बहमनी साम्राज्य। आगे देखिए, बहमनी साम्राज्य की स्थापना कब हुई? 1336 में, बिल्कुल नहीं होगा, 1340 में या फिर 1347 में या फिर 1350 में। तो इसका उत्तर हो जाएगा 1347 में। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, किस युद्ध के बाद विजयनगर साम्राज्य ध्वस्त हो गया? चौसा युद्ध या फिर तालीकोटा या फिर पानीपत या फिर खानवा। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा तालीकोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजसी तांगड़ी, ठीक है, राजसी तांगड़ी, तालीकोट या फिर बन्नी हट्टी भी इसको बोल सकते हो, का युद्ध कब हुआ था? राजसी तांगड़ी का युद्ध कब हुआ था? 1117 में, 1056 में, 1365 में, 1565 में। इसका उत्तर हो जाएगा 1565 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तालीकोटा का युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया? राम राय, कृष्णदेव राय, देव राय या फिर सदाशिव राम। इसका उत्तर हो जाएगा राम राय के, ठीक है, इसी के नेतृत्व में तालीकोटा का युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर और बहमनी राज्य के बीच संघर्ष का क्या कारण था? दोनों के बीच में कृष्ण और कावेरी का दोआब, ये क्वेश्चन अभी हुआ है, लेकिन देखिए यहाँ पर ऑप्शन किस तरीके से घुमाया है, तो आप लोग कमेंट में इसका जवाब दीजिए, ठीक है। पहला ऑप्शन होगा कृष्ण और कावेरी दोआब, या फिर कृष्ण और गोदावरी दोआब, या फिर कृष्ण और भीम का दोआब, या फिर कृष्ण और तुंगभद्र का दोआब। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, कृष्ण और तुंगभद्र का दोआब। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर का शहर किस नदी के तट पर अवस्थित था? गोदावरी नदी, कृष्ण नदी या फिर कावेरी नदी या फिर तुंगभद्र। इसका उत्तर हो जाएगा तुंगभद्र की नदी। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर किस नदी के तट पर स्थित था? वही क्वेश्चन रिपीट हो गया है, तुंगभद्र। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कृष्ण देवराय के दरबार में अष्ट दिग्गज कौन थे? आठ परामर्शदाता या फिर आठ तेलुगु कवि या आठ सेनापति या फिर आठ मंत्री। तो इसका उत्तर हो जाएगा आठ तेलुगु कवि कृष्ण देवराय के दरबार में अष्ट दिग्गज थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृष्ण देवराय के दरबार में तेनालीराम किस पद पर थे? परामर्शदाता, कवि, सेनापति या मंत्री। इसका उत्तर हो जाएगा परामर्शदाता के पद में थे तेनाली रामा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर की मातृदेवी किसे कहा गया है? पंपा देवी, माया देवी, लक्ष्मी देवी या फिर भानुमति। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला पंपा देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विट्ठल मंदिर किस देवता को समर्पित था? शिव, विष्णु, गणेश, कुबेर। जो भी स्टूडेंट पिछला वाला वीडियो देखे होंगे इसका हमने आंसर करवाया है विट्ठल मंदिर, ठीक है, तो आप लोग जरूर इसका जवाब दीजिएगा कमेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, हजारा मंदिर और विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ था? राम राय, देवराय, कृष्ण देवराय या फिर सदाशिव राय। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, कृष्ण देवराय। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोपुरम क्या है? मठ का मुख्य प्रवेश द्वार या फिर मंदिर या उसकी चार दीवारी का मुख्य प्रवेश द्वार या फिर महल का मुख्य प्रवेश द्वार या फिर बिहार का मुख्य प्रवेश द्वार। देखिए कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर वर्मा ने इसके ऑप्शन को सेट किया गया है, क्योंकि पहले जब भी ये क्वेश्चन पूछा जाता था ना तो डायरेक्ट एक ऑप्शन रहता था मंदिर का द्वार, तो लोग उसी को आंसर मार देते थे, बाकी दूसरा दूसरा ऑप्शन था। तो यहाँ पर देखिए सारे प्रवेश द्वार है, है ना, सारे प्रवेश द्वार है। अब इनमें से क्या है वो सटीक आंसर देना है। तो क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से वर्मा में सेट किया गया है। तो गोपुरम क्या है? तो ये आपका मंदिर या उसकी चार दीवारी का मुख्य प्रवेश द्वार है, ठीक है, मंदिर या फिर उसकी चार दीवारी का मुख्य प्रवेश द्वार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महानवमी डिब्बा किस साम्राज्य से संबंधित थी? विजयनगर साम्राज्य, बहमनी साम्राज्य, चोल साम्राज्य, गुप्त साम्राज्य। तो ये आपका विजयनगर साम्राज्य से रिलेटेड। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर है? हम्पी में, चिदम्बरम में, बेलूर में या श्रीरंगम में? तो इसका उत्तर हो जाएगा हम्पी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब्दुल रज्जाक किसके शासनकाल में विजयनगर आया था? हरिहर या देवराय प्रथम या कृष्ण देवराय या फिर देवराय द्वितीय। इसका उत्तर हो जाएगा देवराय द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर की यात्रा निम्न में से किसने की? बर्नियर ने, इब्न बतूता ने, निकोली कोंटी ने या कोई नहीं? इसका उत्तर हो जाएगा निकोली कोंटी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, इटली के निकोली कोंटी ने किस वर्ष विजयनगर की यात्रा की थी? 1420 में या फिर 1421 में या फिर 1321 में या फिर 1331 में? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 1420 ईस्वी में। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इटली यात्री जो निकोली कोंटी था वह किस राजा के शासनकाल में आया था? देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय या कृष्ण देवराय या फिर हरिहर प्रथम? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, देवराय प्रथम। आगे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, बारबोसा कहाँ के यात्री थे? इटली, पुर्तगाल, रूस या फिर फ्रांस? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, पुर्तगाल।